राक्षस हिरण्यकश्यप को ब्रह्मा जी से वरदान मिला था कि वो ना घर के अंदर ना बाहर, ना जमीन ना आसमान, ना शस्त्र ना अस्त्र, ना नर ना जानवर से मारा जा सकता था। अहंकारवश उसने अपनी प्रजा पर खूब अत्याचार ढाने शुरू कर दिए। हरि इच्छा देखिए कि उसी के घर जन्मा नारायण जपने वाला उसका पुत्र भक्त प्रहलाद। प्रहलाद को मरवाने के कई प्रयास किए गए। कभी पहाड़ से नीचे फेंका जाता, कभी अपनी बहन होलिका की गोद में बिठाया जाता, पर हर बार प्रहलाद बच जाते। और अंत में प्रकट होते हैं स्वयं नारायण नरसिंह अवतार के रूप में और करते हैं दुष्ट हिरण्यकश्यप का संहार। होलिका ने ऐसो जुल्म गुजारो, प्रहलाद गोद बैठारो। होलिका ने ऐसो जुल्म गुजारो, प्रहलाद गोद बैठारो। हिरणाकुश अत्याचारी, जाने निक न दया बेचारी। प्रहलाद राम उच्चारी, पित क्रोध कियो है भारी। तो हाथ पांव बांधे सुत के, पर्वत ते नीचे डारो। प्रहलाद गोद बैठारो। होलिका ने ऐसो जुल्म गुजारो, प्रहलाद गोद बैठारो। राक्षस हिरण्यकश्यप को ब्रह्मा जी से वरदान मिला था कि वो ना घर के अंदर ना बाहर, ना जमीन ना आसमान, ना शस्त्र ना अस्त्र, ना नर ना जानवर से मारा जा सकता था। अहंकारवश उसने अपनी प्रजा पर खूब अत्याचार ढाने शुरू कर दिए। हरि इच्छा देखिए कि उसी के घर जन्मा नारायण जपने वाला उसका पुत्र भक्त प्रहलाद। प्रहलाद को मरवाने के कई प्रयास किए गए। कभी पहाड़ से नीचे फेंका जाता, कभी अपनी बहन होलिका की गोद में बिठाया जाता, पर हर बार प्रहलाद बच जाते। और अंत में प्रकट होते हैं स्वयं नारायण नरसिंह अवतार के रूप में और करते हैं दुष्ट हिरण्यकश्यप का संहार।
होलिका ने ऐसो जुल्म गुजारो, प्रहलाद गोद बैठारो। होलिका ने ऐसो जुल्म गुजारो, प्रहलाद गोद बैठारो। हिरणाकुश अत्याचारी, जाने नेक न दया बेचारी। प्रहलाद राम उच्चारी, पित क्रोध कियो है भारी। तो हाथ पांव बांधे सुत के, पर्वत ते नीचे डारो। प्रहलाद गोद बैठारो। होलिका ने ऐसो जुल्म गुजारो, प्रहलाद गोद बैठारो।